अगर सुप्रीम कोर्ट में ये मामला नहीं गया होता तो लोग सब यही कह रहे थे कि जिस तरह से फ्लोर टेस्ट के लिए ज़्यादा टाइम बीजेपी मांग रही थी, तो जाहिर सी बात है कि एमएलएज की खरीद फरोख्त होती और किसी न किसी तरीके से बीजेपी अपना बहुमत साबित कर लेती।
हाँ बराबर।
तो अगर कोर्ट नहीं होता तो आज हो सकता है कि बीजेपी की सरकार बन जाती।
हाँ मतलब कोर्ट नहीं होता था तो बीजेपी की सरकार होती जो जो तीस तारीख का जो टाइम दिया था तो बहुत सारे एमएलए इनडायरेक्ट संपर्क में इनके थे ही भी।
अच्छा।
और मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार बननी चाहिए, फडणवीस के नेतृत्व वाली सरकार बननी चाहिए, इस विचारधारा के बहुत सारे एमएलए थे।
लेकिन चीज़ें पलटी कहाँ, जब कोर्ट ने जैसे ही बोला कि ओपन वोटिंग होगी, वीडियो वीडियोग्राफी होगी, उसके बाद चीज़ें बिगड़ गई, क्योंकि उस समय अजीत पवार ने इस्तीफा दे दिया, फिर फडणवीस जी ने इस्तीफा दे दिया और बीजेपी को लगा कि अब तो ना कोई खरीद फरोख्त हो सकती है और कोई किस पारदर्शिता के उसमें कैसे होगा ये सारा खेल।
नहीं नहीं, कोर्ट में अगर ये मामला तो नहीं आता था तो विश्वास दर्शक प्रस्ताव हमने जीते थे। मतलब देवेंद्र फडणवीस जी ने और अजीत दादा ने जो प्लान किया था वो तो लोटस प्लान था, लेकिन वो तो लोटस प्लान का, का एकदम खोटस प्लान हो गया।
हम्म।
मतलब ये सुप्रीम कोर्ट ने एकदम बोला कि
मतलब आप ये मान रहे हैं, आप ये मान रहे हैं मंत्री होने के नाते कि जो ऑपरेशन लोटस यहाँ प्लान हो रहा था।
नहीं नहीं हो रहा था, मतलब सरकार बनानी है और सरकार में मेजोरिटी दिखानी है तो प्लान करने की आवश्यकता थी, प्लान हो चुका था, लेकिन टाइम एकदम अचानक कम हो गया।
अच्छा।
सुप्रीम कोर्ट ने ओपन वोटिंग का भी मतलब आदेश दे दिया और एकदम चौबीस घंटे के अंदर आपको बहुमत सिद्ध करना है, इसी तरह का आदेश देने के कारण ही मतलब अजीत दादा ने भी को, को, कोशिश की।
कि आप इस बात को मानते हैं कि बीजेपी ने ये रियलाइज़ कर लिया था कि उसके पास जब अजीत पवार आए थे तो उनके पास पेपर पे ही एमएलएज थे, वा, वास्तव में एमएलएज नहीं थे। जैसा कि अभिषेक मनु सिंघवी ने भी कहा कोर्ट में कि अगर आपके पास 105 एमएलएज बीजेपी के हैं और अगर चौवन के चौवन एमएलएज और निर्दलीय भी आपके साथ हैं तो आप मेजॉरिटी तुरंत क्यों नहीं प्रूव कर सकते? इसका मतलब बीजेपी को पता था कि उनके पास एमएलएज नहीं है।
नहीं नहीं, बीजेपी को पता नहीं था, ऐसा नहीं। अजीत पवार ने बोला था कि मेरे पास एमएलए है, तो ये तो मतलब इतना टाइम भी नहीं मिला कि उनके साथ कितने एमएलए है या नहीं है।
हम्म। लेकिन आपको लगता है Athawale साहब कि बीजेपी इतनी कच्ची पार्टी है कि अजीत पवार ने कहा उनके चौवन एमएलएज आ जाएंगे और बीजेपी आंख बंद करके मान लेगी कि सारे चौवन के चौवन एमएलएज बीजेपी के खेमे में आएंगे? ये बात थोड़ा सा हजम नहीं हो रही है।
नहीं नहीं, चौवन नहीं भी है, लेकिन जिस तरह का कर्नाटक में हुआ था, पंद्रह एमएलए जो है एक कांग्रेस के एमएलए ने रिजाइन दे दिया, उनकी मेजोरिटी कम हो गई, बाद में येडियूरप्पा वहाँ के सीएम बने।
जी। हम्म।
तो यहाँ ये भरोसा था कि शिवसेना साथ में आएगी, लेकिन शिवसेना साथ में आई नहीं आखिर तक।
ओके।